आज हम बनाने जा रहे हैं चेना मसाला इसे बनाने के लिए हमने घर की सामगरु को ही इस्तमाल किया है इसे हम सैलेट के लिए भी बना सकते हैं मुझे यकीन है यह आप लोगों को बहुत पसंद आएगी यदि आपको ये रेसिपी पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक शेर अत्वा केमेंट्स कीजिए तो चलो बनाते हैं चेना मसाला एक कटोरी बीगीवी चेने की डाल इसे में साथ से आठ गंटे पहले भीगोने के लिए रख दिया था एक मीडियम साइस का अलू जीरा लाल मिर्च पावडर एक चोथा यद्रक का टुकड़ा जिसे खुत्था बेड़ी बीगेवे चेने को अलू को पुकर में काई अलू कार्व इसमें पीने का पानी का ही इस द ब्रत्र में डाल दिया है अब इस एक दोलों को कुकर में डाल में 20 तोड़ा पानी डाल दिया है अब इसमें निम्बों ऩाय ने गुथा है अब इसमें हम चणे कबलतने और रखकते कर्दे कबर कर लेंगे और 500 कुप nice कि गैस में 07 षीन होने तक इसे माइam आप देख सकते हैं हमारे चने और अलू अच्छे से बॉयल हो गए हैं अब हम आलू को छीलकर उसे छोटी टुपड़ों में काट लेंगे कि आलू हमारे छोटी टुपड़ों में कटके तयार हो चुके हैं हमें अदरक को पीस कर उसका पेस्ट बना लेना है मिर्ची और अद्रक पीस के हमारी तयार हो चुकी है हमने इसे दर्दरा पीसा है आप देख सकते हैं एक बर्दन लेलेंगे उसमें हम उबले हुए चने कटा हुआ आलू अद्रक मिर्ची का पेस्ट पाली मिर्च पाउडर गरम मसाला बाली कटा हुआ प्याज और आहदा आप चाहे ? चाहे तो इसमें कटे हुए टमाटर भी जाल सकते हैं पर मैंने इस्तमाल नहीं किया है, तारी सामगरी इसमें अच्छे से मिक्स हो गई अब ंदा चमाएं ही तड़का देना है काड़का धड़का देने के लिए हमने काड़ाई रिपाँ था सिस तडाइ के लिए ऑजड दालकर गरम करने के लिए रखा है अब हम इसे चने की मिश्रण में डाल देंगे अब तड़के को भी इस चने की मिश्रण में अच्छे से मिला लेएंगे चनह हमारे लिए बहुत ही हेल्दी होता है इसे हम कभी भी बना सकते हैं बारिस्ती बसनबेस के खाने का कुछ औरी मजह होता है तो इसे आप जरूर बनाएए यह आपको बहुत पसंद आएगी हमारा चैना मसाला पूरी तरह से तयार हो गया है अब हम इसे धनिये से गार्णिश कर लेंगे हमने इसे सविंग प्रेट में निकाल लिया है अब हम इसे पूरी तरह से खाने के लिए तयार है यह सभी को बहुत पसंद आएगी इसे आप जरूर एक बर बनाएए और अन्त तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद